हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ITI के Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, मैं ITI instructor Kamlesh Vishwakarma ITI regarding कोई भी अपडेट्स आप लोगों का आता है तो आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको बताए जाते हैं, क्योंकि हमारे कॉलेज पे जो भी अपडेट्स या नोटिस या फिर कोई भी ईमेल्स वगैरह डिजिटी का आता है तो आपको उसके माध्यम से सबसे पहले आपको जानकारी बिल्कुल सही दी जाती है। तो यहाँ पर जितने भी छात्रों का परीक्षा अभी तक नहीं हुआ है तो उनका कब से कब तक लिया जाएगा और जितने भी छात्रों का एग्जाम तेरह से लेकर पंद्रह सितंबर से लेकर बीच में आप लोगों का होना है, तो यहाँ पर जिनका एग्ज़ाम चल रहा था तो फाइनली उनका एग्ज़ाम यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया है। और हमारे कॉलेज में भी बहुत से स्टूडेंट का एग्ज़ाम हो रहा था जो कि तेरह से पंद्रह के बीच में, तो उनका भी एग्ज़ाम यहाँ पर कैंसिल हुआ है। बट जिनका यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग ट्रेड प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम हो रहा था बैक परीक्षा का, तो फाइनली उनका एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ हमारे कॉलेज पे। और बाकी सभी स्टूडेंट का एग्जाम हो रहा है जिनका CBT exam trade theory employability skill workshop calculation and science का एग्जाम हो रहा था, तो उनका तेरह से पंद्रह के बीच में एग्जाम हो रहा था सितंबर के, तो उनका ही फाइनली यहाँ पर एग्जाम कैंसिल हुआ है। और किस कारण हुआ है फाइनली मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो फाइनली सभी को वीडियो कंप्लीट देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और जो भी छात्र अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे अपना एक लाइक करिए, साथ में चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, क्योंकि ITI रिगार्डिंग कोई भी कोई भी अपडेट्स आप लोगों का आता है तो हमारे कॉलेज के जरिए, और मैं ITI इंस्ट्रक्टर हूँ तो मैं आपको सबसे पहले आपको जानकारी देता हूँ। तो आप लोग अभी हमारे चैनल से जुड़ जाइए, एकदम सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए ITI छात्रों की परीक्षा कैंसिल कर दी गई है, सीबीटी थ्योरी परीक्षा कैंसिल, और यहाँ पर जितने भी छात्रों का एग्जाम चल रहा था तो उनका भी परीक्षा कैंसिल कर दिया गया है। तो फाइनली आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारे ईमेल पे एक मेल आया हुआ है जो कि यहाँ पर देखिए कॉलेज के जरिए मिला है। तो dear sir madam in constitutions to message in the morning, ठीक है, मॉर्निंग में आप लोगों का मैसेज आया है जो कि सीबीटी एग्जाम्स ऑफ चौदह पंद्रह सितंबर 2021 will be rescheduled as the same is now postponed. ठीक है, यहाँ पर जितने भी छात्रों का फेज टू का एग्जाम हो रहा था जो कि चौदह और पंद्रह को एग्जाम होना है, तो उनका ही फाइनली यहाँ पर एग्जाम पोस्टपोन किया गया है। बाकी आपका नेक्स्ट फेज में जो आपका एग्जाम चलेगा उनमें ही आप लोग एग्जाम्स लिए जाएंगे। और आप लोगों का लिस्ट वगैरह जो भी आता है मैं प्रोवाइड करता हूं, तो आपका जो थर्ड फेज का लिस्ट आएगा जैसे ही वैसे मैं प्रोवाइड करूँगी कि आप लोगों का लिस्ट आ चुका है। आप लोग अपना अपना नाम चेक कर लीजिए, क्योंकि लिस्ट में जिसका नाम रहेगा उन्हीं लोगों का थर्ड फेज में उनका एग्जाम लिया जाएगा। बाकी जितने भी छात्रों का हॉल टिकट्स वगैरह नहीं आते हैं तो आप लोग अपने ITI संस्थान से कांटेक्ट करिए, क्योंकि जैसे ही मेरे कॉलेज का आता है मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूं। और यहाँ पर आप ITI स्टूडेंट भी बताए हैं जो कि यहाँ पर देखिए एक काजल कुमारी बोल रही है कि सर हम अभी जस्ट आए हैं सेंटर पर से, घूमकर बहुत दिमाग ख़राब हुआ है सर, मैम को बता देना चाहिए था कि पहले पर कुछ नहीं बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर इनका कहना है कि देखिए एक घंटे पहले इन्होंने बताया कि इनका जो एग्ज़ाम है आज के डेट में था, बट ये जब सेंटर पहुँची तो उनको मालूम हुआ कि उनका एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका है, इसलिए ऐसा बोल रही है। और यहाँ पर देखिए अवनी सैनी भी बोल रहे हैं यस सर एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, कोटा राजस्थान से हैं। इनको बहुत बहुत thank you. ये बता रहे हैं कि ये राजस्थान से कोटा से हैं और इनका भी एग्ज़ाम कैंसिल पोस्टपोन कर दिया गया है। और देखिए अमीषा भाटी यहाँ पर बता रही हैं कि यस सर मेरा भी एग्ज़ाम कैंसिल हो गए हैं, मैं राजस्थान से हूँ, ठीक है। यह भी राजस्थान से, इनका भी एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है। और देखिए दीपक कुमारी बता रहे हैं कि हाँ हुआ है, इनका भी एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका है। और देखिए यहाँ पर ईमेल भी फाइनली आ चुका है कि आपका एग्ज़ाम चौदह से पंद्रह का यहाँ पर पोस्टपोन हो चुका है। तो आप लोग अपने ITI संस्थान से कांटेक्ट करिए और वहाँ से पता करिए कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि हमारे कॉलेज का तो हुआ है और यहाँ पर ITI स्टूडेंट भी बता रहे हैं कि उनका एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया है। तो जैसे ही आगे आपका कोई भी नोटिस आता है या न्यूज़ आता है तो आपको हमारे चैनल के द्वारा आपको मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल सही जानकारी आपको देता हूँ मैं। तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल प्रेस कीजिएगा। और जितने भी छात्रों के यहाँ पर एग्जाम पोस्टपोन्ड हुआ है तो उनका नेक्स्ट फेज में उनका एग्जाम्स लिए जाएंगे। धन्यवाद।